Welcome back to channel dear student. देखिए जीके का ये क्लास नंबर सिक्स है, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि गांधार कला किसके अधीन फली फूली, ठीक है। तो आपको ये पता है कि ये जो आपको हम जीके की प्रैक्टिस करा रहे हैं ये कम्प्लीटली कोस्ट गार्ड के लिए है। तो आप सभी को पता है ये छठवां वीडियो ऑलरेडी पाँच वीडियो हो चुका है, तो आपको ज़्यादा बताने की अब ज़रूरत नहीं है कि क्यों है ये, क्या है और कैसे है। सीधे सवाल पे आते हैं, ठीक है। तो देखिए गांधार कला एक प्रसिद्ध प्राचीन भारतीय कला है, ठीक है, और इसका जो विकास हुआ है ना वो कुषाण काल में हुआ है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही होगा। इसका विकास किसके काल में हुआ है? कुषाण काल में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है कि द ब्रोकन विंग नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इस पुस्तक को किसने लिखा है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सरोजनी नायडू ने। अब देखिए सरोजनी नायडू से एक और क्वेश्चन पूछता है कि भारत की कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? तो सरोजनी नायडू को जाना जाता है भारत की कोकिला के नाम से। एक बात, दूसरी बात यह है कि स्वर की कोकिला किसे कहते हैं? तो स्वर की कोकिला लता मंगेशकर को कहते हैं, जो गायक हैं, गायिका हैं, ठीक है। लेकिन भारत की कोकिला पूछे तो सरोजनी नायडू। और द ब्रोकन विंग्स किसने लिखा है? सरोजनी नायडू ने लिखा है। अच्छा, आपसे मैं एक सवाल पूछता हूँ, आप ए पी जे अब्दुल कलाम साहब की कोई एक पुस्तक आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, है ना। इन्होंने बहुत सारी पुस्तकें लिखी हुई है, आपने किसी एक पुस्तक का नाम लिखना है कमेंट बॉक्स में। आप चाहे तो इनकी सारी पुस्तकों के नाम भी लिख सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला है, रोटावैक टीका को किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्वीकृति प्राप्त हुई है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्वीकृति प्राप्त हुई है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी W H O, World Health Organization. अगला है कि इक्कीसवें फीफा विश्व कप में सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर का खिताब किस खिलाड़ी को दिया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है, लूका मॉड्रिच को दिया गया है। अगला देखिए, कालागढ़ बांध किस नदी पर स्थित है? कालागढ़ बांध किस नदी पर स्थित है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए है, बताइएगा यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन नंबर डी रामगंगा पर है। ये किस पर है? रामगंगा पर है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपके सामने है कि किस देश का संविधान विश्व में सबसे बड़ा है, बताइए। तो यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने है और इसमें ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, आपका अपना देश है भारत, ठीक है। तो भारत का जो संविधान है डियर स्टूडेंट, वो सबसे बड़ा संविधान है। सबसे बड़ा में एक शब्द और जोड़ देते हैं, लिखित संविधान है, ठीक है। भारत का जो संविधान है वो सबसे बड़ा लिखित संविधान है, इस बात को आप याद कर लीजिए, कई बार पूछता है।
और सबसे बड़ा लिखित क्यों है कि देखिए, पहले जब ये संविधान बनकर तैयार हुआ था तो उस समय उन्नीस तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। देखिए ये भी पूछता है तो बात ध्यान देंगे, इसलिए मैं बता रहा हूँ। जब भारत का संविधान बनकर के तैयार हुआ था तो उस समय कितने अनुच्छेद थे? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। कितने भाग थे? बाईस भाग थे। और कितनी अनुसूचियां थी? आठ अनुसूचियां थी, ठीक। लेकिन अब वर्तमान में भी पूछता है कि वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं, तो वो हैं चार सौ सत्तर, ठीक है। कितने भाग हैं? तो वो हैं पच्चीस। पहले बाईस थे शुरू में, अब कितने हो गए हैं? पच्चीस। और कितनी अनुसूचियां हैं? तो बारह। पहले आठ थी, अब बारह हो गई हैं। तो ये देखिए इतना अनुच्छेद चार सौ सत्तर अनुच्छेद हो चुका है फिलहाल। तो ये जब बना था तीन सौ पंचानवे तो उस समय भी विश्व का सबसे जो बड़ा लिखित संविधान था, और आज तो अब खैर बढ़ता ही जा रहा है, चार सौ सत्तर हो गया। तो इतने अनुच्छेद और पच्चीस भागों में विभाजित है, बारह अनुसूचियां हैं। तो याद रखेंगे कि भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। यहाँ से इतने क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। चलिए मेन क्वेश्चन पे आते हैं। संविधान मैं अलग से पढ़ाऊंगा, वो अलग का मैटर है, ठीक है। फिलहाल देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख किया जाता है। अब देखिए ये भी क्वेश्चन जो है कि संविधान से ही, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर होगा उपराष्ट्रपति। क्या होगा? उपराष्ट्रपति। राज्यसभा अध्यक्ष के रूप में उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। अब एक चीज़ और है कि ये किसी कोई भी अन्य लाभ का पद धारण नहीं करता है, है ना। उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का अध्यक्ष होता है, लेकिन उसके अलावा कोई अन्य लाभ का पद धारण नहीं करता है। अगला देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ सत्तासी, एक सौ सत्तासी पढ़ेंगे ना, one eighty seven, one hundred eighty seven, राज्य का सचिवालय विधानमंडल किससे संबंधित है? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए होगा डियर स्टूडेंट, ये जो है कि राज्य सरकार से संबंधित है, ठीक है। जो अनुच्छेद वन एट्टी सेवन है ये राज्य का सचिवालय जो राज्य सरकार से संबंधित है। अगला देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ पर है कि जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो तेईस तेईसवें जो तीर्थकर थे वो है पार्श्वनाथ। अब देखिए तेईसवां पूछता है और चौबीसवां पूछता है, तो तेईसवां तो थे पार्श्व पार्श्वनाथ और चौबीसवां कौन थे? तो चौबीसवां थे महावीर। कौन? भगवान महावीर, जिनको भगवान महावीर के नाम से जाना गया है ना, वे चौबीस चौबीसवें और अंतिम अंतिम तीर्थकर थे, ठीक है। ये तेईसवें पार्श्वनाथ तेईसवां पूछता है और चौबीसवां पूछता है, और कई बार क्या करता है, पहला भी पूछता है। तो पहला जो जो था यहाँ पर जो इसके संस्थापक थे, पहला तीर्थकर कह लें या संस्थापक कह लें, तो वो ऋषभ देव थे। बात समझ में आ गई? पहले या संस्थापक, भाई पहले तो उन्होंने ही संस्थाप इसकी स्थापना किया ना, पहले ही संस्थापक होंगे, तो पहले या संस्थापक पूछे तो ऋषभ देव। तेईसवें जो है कि पार्श्वनाथ और चौबीसवें पूछता है तो वह भगवान महावीर, ठीक है। और महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था, ठीक है, कुंडग्राम में।
उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई थी? पावापुरी में हुई थी। तो इतना बातें याद रखेंगे। अगला देखते हैं कि बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फिरोज शाह तुगलक ने बेरोजगारों सहायतार्थ के लिए दिल्ली में क्या किया था? रोजगार कार्यालय का स्थापना किया था फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, अगला देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन और एक से अधिक बार पूछा गया है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन है कि इंडिया गेट का डिजाइन डैश ने तैयार किया। अब इंडिया गेट का डिजाइन किसने तैयार किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सर एडविन ल्यूटियंस, है ना, सर एडविन ल्यूटियंस, याद रखेंगे। देखिए ये जो थे ना, एक ब्रिटिश वास्तुकार थे, ब्रिटिश वास्तुकार थे, और इन्होंने क्या किया था, इंडिया गेट का तो इन्होंने डिजाइन बनाया ही बनाया था, और साथ ही में इन्होंने क्या किया था, वायसराय हाउस का भी डिजाइन इसने बनाया था। और वायसराय हाउस को ही राष्ट्रपति भवन के नाम से जाना जाता है। बात समझ में आ रही है? इन्होंने इंडिया गेट का डिजाइन तो बनाया ही बनाया था, साथ ही साथ वायसराय हाउस का भी डिजाइन बनाया था, और उसी वायसरा, वायसराय हाउस को इंडिया, अ, इस, क्या बोलते हैं, राष्ट्रपति भवन के नाम से जाना जाता है। समझ में आ गई बात? चलिए आगे बढ़ लेते हैं। तो सर एडविन ल्यूटियंस को याद रखेंगे, ठीक ना। चलिए अगला है, आप बहुत ही समझदार हैं और जितने मैं यहाँ पर क्वेश्चन बता रहा हूँ सभी एकदम 24, अ, कैरेट गोल्ड हैं, समझिए कि सभी रिपीटेड क्वेश्चन हैं। अगला है कि भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष इनके द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो किसके द्वारा किया जाता है? तो ये जो है, अ, वित्त मंत्रालय के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। क्लियर? वित्त मंत्रालय के द्वारा भारत का आर्थिक सर्वेक्षण जो है कि प्रकाशित किया जाता है प्रतिवर्ष। अगला है कि निम्न में से कौन सा भारत का सर्वाधिक काफ़ी उत्पादक राज्य है? काफ़ी, वही काफ़ी मतलब कहवा, चाय और काफ़ी, काफ़ी अलग चीज़ है, चाय अलग चीज़ है, ठीक ना। तो ये कर्नाटक में डियर स्टूडेंट सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादन होता है? कर्नाटक में। तो ये उत्पादन वाला क्वेश्चन पूछता है कि काफ़ी कहाँ उत्पादन होता है सबसे ज़्यादा, और चाय ऐसे पूछ लेता है, गन्ना ऐसे, धान, गेहूँ, अलग-अलग पूछता है। तो यहाँ पर क्या पूछा हुआ है कि काफ़ी का उत्पादन भारत के किस राज्य में सबसे अधिक होता है? तो कर्नाटक में होता है। अब अधिक होता है तो कितना अधिक होता है? तो पूरे भारत का 70% जो है, अ, काफ़ी जो है वो कर्नाटक राज्य में उत्पन्न होता है, बाकी के 30 में अलग-अलग राज्यों में है। ठीक है, बात समझ में आ गई ना। आगे बढ़ लेते हैं। अगला देखिए, it is last question here. ये क्वेश्चन है कि महासागर की गहराई को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो महासागर की गहराई को मापने के लिए फैदोमीटर का उपयोग किया जाता है। Dear student option number C सही होगा, है ना। इसको याद कैसे करेंगे सर, याद नहीं होता है मुझे। ये बहुत ईजिली याद हो गया था क्योंकि जहाँ मैं रहता हूँ मेरे घर के बगल में ये लास्ट क्वेश्चन है, अब थोड़ी सी ज्ञान की बातें कर लेते हैं, है ना, आपके फ़ायदे की बातें कर लेते हैं। जहाँ मैं रहता हूँ मेरे बगल में ही एक व्यक्ति रहते हैं जिनका नाम है फैदो। तो जब मैं उनको देखता हूँ, फैदू नाम है उनका एक्चुअल में, तो जब उनको देखता हूँ तो मैं रिलेट करता हूँ कि यार ये बंदा ना समुद्र की गहराई माप सकता है, इतना इसके पावर है। तो उसे याद हो जाता है मुझे, मुझे जब भी उसको देखता हूँ तो याद हो जाता है कि फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापी जाती है, उसके नाम से मैंने रिलेट कर लिया। तो वो चीज़ आज भी मुझे याद है। और जब भी बात करते हैं महासागर हो या समुद्र की गहराई की बात करें तो fathometer option number C. Clear. तो ऐसे आप भी याद कर सकते हैं चीज़ों को रिलेट करके, जैसे कि कर्नाटक मैंने बना बताया, क से काफ़ी और क से कर्नाटक, काफ़ी का उत्पादन सबसे ज़्यादा कर्नाटक में, कर्नाटक या काफ़ी, क से काफ़ी, क से कर्नाटक। तो ये चीज़ें आप थोड़ा सा रिलेट करके याद कर सकते हैं ना, जीके बहुत बड़ा होता है तो थोड़ा सा अपने से रिलेट करेंगे तो आपको चीज़ें आसान हो जाएंगी। अब देखिए टेलीग्राम पर आप नहीं जुड़े हैं तो the Sudheer Pandey सर्च करना है, T H E S U D W R P A N D the Sudheer Pandey search करके आप टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा। साथ ही साथ इस चैनल पर नहीं तो इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए इस चैनल पर जो टेलीग्राम वाला है ना, टेलीग्राम पे हम वीडियो के लिंक भी भेजते रहते हैं ताकि यहाँ पर आप छूट जाए तो वहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी आप सभी की कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए क्या, जय हिंद और वंदे मातरम। Very good.